Hello everyone, this is Amanpreet Singh and you are watching Teknoistix. Guys, last video में हम लोगों ने कैपेसिटर के बारे में डिस्कस किया था। हम लोगों ने देखा था कि कैसे कैपेसिटर डीसी को ब्लॉक करता है और एसी को अलाउ कर देता है। इसको हमने एक प्रैक्टिकल एक्सपेरिमेंट्स की हेल्प से बहुत अच्छे से परफॉर्म करके देखा था कि एक्चुअल में वहाँ पे होता क्या है। उम्मीद है गाइस ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, आप वहाँ से देख सकते हैं या फिर आप इस आई बटन पे भी क्लिक कर सकते हैं। गाइस आज का जो हमारा वीडियो है ये रिले के ऊपर बेस्ड होने वाला है। हम लोग देखेंगे कि कैसे एक रिले काम करता है, उसको कहाँ पे हम यूज़ कर सकते हैं और उसमें normally open normally close terminal आखिर होते क्या है, ये सारी चीज़ें आज हम डिस्कस करेंगे। उम्मीद है गाइस ये वीडियो भी आपको पसंद आएगा। पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं।
तो गाइज़ मेरे पास यहाँ पे एक ये electro-mechanical relay है। आप देख सकते हैं इसकी रेटिंग में ये डी सी फाइव वोल्ट की रिले है, यानी कि इसको ऑपरेट होने के लिए डी सी फाइव वोल्ट का सिग्नल की ज़रूरत पड़ती है। तो गाइज़ नॉर्मली रिले होता क्या है? बेसिकली ये एक स्विच है जिसको हम इलेक्ट्रिकली ऑपरेट करते हैं, तो इसीलिए इसको इलेक्ट्रोमैकेनिकल बोला जाता है। इलेक्ट्रोमैकेनिकल रिले हम इसको बोलते हैं। इलेक्ट्रोमैकेनिकल जो वर्ड है इसीलिए आया है क्योंकि ये एक मैकेनिकल स्विच को हम अगर इलेक्ट्रिकली ऑपरेट कर दें तो वो इलेक्ट्रोमैकेनिकल बन जाएगा। तो उसी तरीके से ये काम करता है। तो चलिए पहले इसका स्ट्रक्चर देखते हैं कि एक्चुअल में इसके अंदर होता क्या है, किस तरीके से काम करता है। उसके बाद इसी को हम प्रैक्टिकली ओपन करके देखेंगे एक्चुअल में वैसा ही है जो हम किताबों में पढ़ते हैं। तो अकॉर्डिंग टू बुक्स इसके अंदर एक कॉयल होती है। यहाँ पे मैंने एक कॉयल बना ली और इसके अलावा तीन टर्मिनल्स होते हैं। ये एक हमारे पास कॉमन टर्मिनल है, एक हमारे पास आता है नॉर्मली क्लोज्ड या फिर नॉर्मली ओपन इसको आप बोल लीजिए, और एक तीसरा टर्मिनल हमारे पास आएगा नॉर्मली ओपन या नॉर्मली क्लोज। आप इसमें से कोई भी सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर मैं इसको नॉर्मली क्लोज लिख देता हूँ, इसको नॉर्मली ओपन लिख देता हूँ, और ये हमारा कॉमन टर्मिनल है। और इसके अलावा ये जो दो हैं हमारे पास कॉइल के टर्मिनल हैं, इनको मैं सी वन और सी टू लिख देता हूँ। ये हमारा रिले का internal structure बन गया, जैसा कि हमें बुक्स में पढ़ाया जाता है या फिर हम वीडियोस में देखते हैं कि इस तरीके से होता है। अब इसके साथ जो कॉमन टर्मिनल है उसके साथ एक रोटेटिंग आर्म लगी होती है, फ्री आर्म होती है जो जो कि बाय डिफ़ॉल्ट कनेक्टेड होती है नॉर्मली क्लोज टर्मिनल के साथ।
यानी कि अगर आप कॉमन टर्मिनल के ऊपर कोई सिग्नल देंगे तो सेम सिग्नल आप नॉर्मली क्लोज टर्मिनल से पिक कर सकते हैं, ये आपस में ऑलरेडी कनेक्टेड है। तो अब रिले काम कैसे करेगा? जब आप इस कॉयल को कोई एक्सटर्नल पावर देते हैं जो रिले की रिक्वायरमेंट है, तो इसके बीच में एक मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होता है, जिससे आपका ये जो नॉर्मली क्लोजर टर्मिनल के ऊपर ये रोटेटिंग आर्म आपकी कनेक्टेड थी, ये यहाँ से मूव होके नॉर्मली ओपन वाले टर्मिनल के साथ आके कनेक्ट हो जाती है। यानी कि ये आर्म है जो यहाँ से इधर शिफ्ट हो जाएगी, जो ये मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पे प्रोड्यूस हुआ उसने इसको इस साइड को खींच लिया। तो यानी कि ये जो हमारा टर्मिनल यहाँ पे कनेक्टेड था वो यहाँ पे कनेक्ट हो गया। कॉमन से जो सिग्नल यहाँ पे जा रहा था वो हमें यहाँ पे मिल जाएगा। इस तरीके से ये रिले काम करती है। तो चलिए इस रिले को ओपन करके देखते हैं कि इसके अंदर सेम ऐसा ही कुछ है या कुछ डिफरेंट हमें देखने को मिलता है। तो गाइस, आप लोगों के लिए इस रिले को मैंने पहले से ओपन करके रखा हुआ है, तो इस कवर को हम हटा देते हैं और इसका जो internal structure होता है आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके के होता है। तो इसमें आपको एक कॉयल दिखाई दे रही होगी, ये कॉयल है जिसके जो दो टर्मिनल्स हैं, एक टर्मिनल तो ये रहा जिसको एक्सटेंड करके मैंने यहाँ पे बाहर निकाला हुआ है, और जो इसका दूसरा टर्मिनल है कॉयल का वो ये रहा, इसको भी मैंने यहाँ से एक्सटेंड करके बाहर निकाला हुआ है। That means ये जो हमारे दो कॉयल के टर्मिनल्स हैं ये तो आइडेंटिफाई हो गए। अब इसके अलावा एक हमारे पास होता है कॉमन टर्मिनल जिसके साथ मूवेबल कॉन्टैक्ट होता है। तो ऊपर की तरफ अगर हम ये देखें तो ये एक मूवेबल कॉन्टैक्ट है जो कि प्रेशर के साथ मूव हो रहा है। तो ये जो कनेक्टेड है वो इस टर्मिनल के साथ कनेक्टेड है। तो ये हमारा हो गया कॉमन टर्मिनल, मीन्स ये हमारा कॉमन आ गया और ये और ये रिले के हमारे दो टर्मिनल्स आ गए हैं। अब इसके अलावा जो दो टर्मिनल्स हमारे पास बचे हैं, अब इनमें से एक नॉर्मली ओपन है और नॉर्मली क्लोज है, तो वो हमें आइडेंटिफाई करना है। तो अगर आप थोड़ा ध्यान से देखें तो ये जो मूवेबल कॉन्टैक्ट है अंदर, ये ऊपर की तरफ ऑलरेडी कनेक्टेड है और नीचे वाले पॉइंट के साथ इसका कुछ गैप है। अगर हम इसको प्रेस करते हैं तो ये मूव होके नीचे की तरफ कनेक्ट होता है, यानी कि ये प्री डिफ़ॉल्ट है जो ऊपर वाले सरफेस के साथ कनेक्टेड है और ऊपर वाली जो सरफेस है वो कनेक्टेड है इस टर्मिनल के साथ। That means ये जो हमारा है ये नॉर्मली क्लोज टर्मिनल है जिसके साथ ये मूवेबल कॉन्टैक्ट हमारा पहले से कनेक्टेड है। तो ये अगर नॉर्मली क्लोज्ड है तो इसके अलावा ये जो हमारे पास बचा है ये हमारे पास नॉर्मली ओपन है। तो इस तरीके से ये जो पांच टर्मिनल्स हैं हम लोगों ने डिफाइन कर लिए हैं, हमें आइडेंटिफाई हो गए हैं। अब हम चेक करते हैं इस कॉइल को पावर देके कि जैसा हमें पढ़ाया जाता है कि मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होता है और ये मूवेबल कॉन्टैक्ट मूव होता है जो जाके नॉर्मली ओपन टर्मिनल के साथ कनेक्ट हो जाता है, क्या प्रैक्टिकली वैसा होता है? तो उसको चेक करने के लिए हम इसको पावर देते हैं। तो पावर देने के लिए मेरे पास एक नाइन वोल्ट की बैटरी है जिसको मैं यूज़ करूँगा। हाँ, क्योंकि फाइव वोल्ट की रिले है तो नाइन वोल्ट की बैटरी मैं डायरेक्टली यूज़ नहीं कर सकता। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे एक छोटा सा सर्किट बनाया हुआ है जिसमें मैंने यहाँ पे seven eight zero five voltage regulator लगा दिया है। नाइन वोल्ट की इनपुट देके यहाँ से मैं फाइव वोल्ट की आउटपुट ले सकता हूँ। आउटपुट के लिए मैंने ये दो वायर्स यहाँ पे लगा रखी हैं ऑलरेडी। तो चलिए कनेक्ट करके देखते हैं। इस क्लिप को मैं बैटरी के साथ कनेक्ट कर देता हूँ। कनेक्ट होते ही जो हमारी पावर सप्लाई है बनाई हुई ये ऑन हो गई है। यहाँ पे इंडिकेटर लाइट है लगाई हुई है। अब मेरे पास ये जो दो टर्मिनल्स हैं, इसके दो वायर्स हैं, इसको मैं कनेक्ट करता हूँ रिले के अक्रॉस। तो रिले के जो हमारे दो टर्मिनल्स थे, एक ये रहा और एक इस साइड है। तो एक को मैं यहाँ पे कनेक्ट कर देता हूँ और ये यहाँ से निकल गया पावर सप्लाई से, इसको वापस यहाँ पे कनेक्ट कर देते हैं। ये कनेक्ट हो गया है। इसके अलावा अब ये हमारे पास जो दूसरा टर्मिनल है, तो इसको हमें अब कनेक्ट करके देखना है कॉइल के दूसरे टर्मिनल के साथ। तो चलिए कनेक्ट करके देखते हैं। देख सकते हैं कनेक्ट होते ही ये जो कॉन्टैक्ट है ये मूव हो रहा है। ये आपको वीडियो में अच्छे से दिखाई दे रहा होगा, मैं और आपको पास करके दिखा देता हूँ। देख सकते हैं जो कॉन्टैक्ट ऊपर की तरफ कनेक्टेड है वो मूव होके नीचे की तरफ आ जाता है जब ये पावर कनेक्ट होती है। मैं आपको और जूम करके अच्छे से दिखा देता हूँ। मीन्स जो हमने बुक्स में पढ़ा है कि रिले कैसे वर्क करता है, ये एग्जैक्टली वैसे ही वर्क कर रहा है। इस रिले को आप अपने बहुत सारे प्रोजेक्ट्स में यूज़ कर सकते हैं जहाँ पे आपको स्विचिंग करवानी हो। अगर आपको किसी आर्डिनो या फिर किसी और माइक्रो कंट्रोलर के साथ स्विचिंग करवानी है तो आप उस वहाँ पे भी इसको यूज़ कर सकते हैं। कॉइल के टर्मिनल के ऊपर अगर आप आर्डिनो से सिग्नल देंगे तो एक कॉइल आपके जो लोड को टर्न ऑन या टर्न ऑफ कर सकती है।
उम्मीद है गाइस ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर कीजिए और साथ में bell icon को भी प्रेस कीजिए। इससे आपको मेरी हर आने वाली वीडियो का notification सबसे पहले मिल जाएगा। मैं आपसे मिलूंगा अगले हफ्ते एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए कीप सपोर्टिंग। Thank you.